जी वेलकम है आप सभी का एक बार फिर आपके अपने यूट्यूब चैनल Ahamad Technology पे। आज की ये वीडियो आप सभी की डिमांड पे बनाई जा रही है। बहुत से बच्चे पूछ रहे हैं कि सर हमारा जनवरी 2024 में ओ लेवल का एग्ज़ाम है और हम यूपी पुलिस की भी तैयारी कर रहे हैं। यूपी पुलिस में वैकेंसी आई हुई है, आप सभी जानते हैं। तो ज़्यादातर बच्चे जो ओ लेवल कर रहे हैं वो यूपी पुलिस की भी तैयारी कर रहे हैं, क्योंकि आप सभी जानते हैं पाँच साल बाद वैकेंसी आई है यूपी पुलिस में, साठ हज़ार दो सौ चवालीस पोस्ट हैं। ठीक है, तो अगर आप भी तैयारी करना चाहते हैं यूपी पुलिस की तो आप कर सकते हैं, और साथ में ओ लेवल का भी अगर आपका एग्ज़ाम है तो ये एग्ज़ाम भी आपका हंड्रेड परसेंट पास करवा दूंगा मैं, अगर आप ध्यान से सुनेंगे मेरी बातों को। वीडियो को लाइक करना चाहते हैं कर सकते हैं, नहीं करना चाहते हैं कोई बात नहीं, बात को ध्यान से सुनेगा और लास्ट तक वीडियो को देखेगा। जो भी बताऊँगा मैं सब कुछ आपके काम का होगा। और ज़्यादा ऐसा भी नहीं है कि आपको मैं ये कहूँगा कि पाँच पाँच छः छः घंटे ओ लेवल का ही पढ़िए, बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। यूपी पुलिस आपके सामने है। पेपर की डेट भी जो बताई जा रही है फरवरी में बताई जा रही है। हालांकि फरवरी में आपका आर ओ आर ओ का एग्ज़ाम होगा ग्यारह फरवरी को, तो ग्यारह फरवरी को तो आपका एग्ज़ाम नहीं होगा यूपी पुलिस का, और दोनों के एग्ज़ाम ऑफलाइन होते हैं और संडे के दिन होंगे लगभग। तो हो सकता है कि अट्ठारह फरवरी को हो जाए आपका ये यूपी पुलिस का एग्ज़ाम। हालांकि ये डेट अभी ऑफिशियल वेबसाइट पर पब्लिश नहीं है, ये अपने पास से ही लोग बता रहे हैं। तो हम बात ओ लेवल की करते हैं। जो बच्चे ओ लेवल कर रहे हैं, जिनका जनवरी 2024 में ओ लेवल का एग्ज़ाम है और वो यूपी पुलिस की भी तैयारी कर रहे हैं, तो कैसे पास करेंगे? देखिए, थ्योरी की जो डेट है आपकी वो तेरह जनवरी से है, तेरह जनवरी से आपके एग्ज़ाम होंगे। और Practical की जो डेट है आपकी वो है आपकी सात फरवरी से। ठीक है, तो सात फरवरी से आपके Practical स्टार्ट हो जाएंगे और तेरह जनवरी से आपके थ्योरी के एग्ज़ाम स्टार्ट हो जाएंगे। थ्योरी का मतलब लिखने के लिए नहीं आएगा आपके एग्ज़ाम में। बहुत से बच्चे सोचते हैं कि थ्योरी मतलब लिखने के लिए आएगा, लिख ले के लिए नहीं आएगा। आपका ऑनलाइन कंप्यूटर पर एग्ज़ाम होगा जिसमें हंड्रेड एम सी क्यू आएंगे। ठीक है, तो सबसे पहले आपको देखिए करना क्या है। सबसे पहला काम उन बच्चों को जिनका जनवरी 2024 में ओ लेवल का एग्ज़ाम है, किसी भी मॉड्यूल का चाहे आपका एग्ज़ाम हो, उनको सबसे पहले क्या करना है, आप अपने फ़ोन में क्रोम ब्राउज़र ओपन करिए। और यकीन मानिए अगर आप इतना काम कर लेते हैं, इसमें आपको ज़्यादा मेहनत भी नहीं करनी पड़ेगी और आपका एग्ज़ाम भी पास हो जाएगा। चाहे आपके चार मॉड्यूल हों, चाहे आपके तीन हो, दो हों, जितनी पेपर आपने लोग किए हैं हंड्रेड परसेंट पास हो जाएंगे। बच्चों ने पास किए हैं, जिन्होंने ये तरीका अपनाया था उनके एग्ज़ाम पास हो चुके हैं जुलाई 2023 में, जिन्होंने एग्ज़ाम दिया था, सर्टिफिकेट भी उनके हाथ में है। ठीक है, तो क्रोम ब्राउज़र आपने ओपन कर लिया है। यहाँ पर आपको टाइप करना है कि ओ लेवल, ठीक है, O level old question paper, जो बता रहा हूँ ध्यान से सुनिएगा, उसके बाद ही आपको ये काम करना है। Nielit O level old paper डाल देंगे आप, तो सबसे पहले जो आपके सामने वेबसाइट आएगी उस पर आपको क्लिक करना है। ठीक है, देखिए ये Nielit की ऑफिशियल वेबसाइट है जो आपके सामने है, इस पर क्लिक करेंगे आप। क्लिक करने के बाद ये ओपन हो जाएगी इस तरीके से। ठीक है जी। अच्छा, यहाँ पे अब आपको काम क्या करना है, यहाँ पर Nielit के ओ लेवल के जितने भी अभी तक पेपर हुए हैं वो सारे पेपर हैं। तो क्या ये सारे को डाउनलोड करके सोल्व करने पड़ेंगे? बिल्कुल ज़रूरत नहीं है सबको डाउनलोड करने की और ना इनको सोल्व करने की। ठीक है, आपको डाउनलोड फिर कहाँ से करने हैं? डाउनलोड आपको करने हैं जनवरी 2021 से, ठीक है, जनवरी 2021 से आपको ये, चाहे आपका एम वन हो, एम टू हो, एम थ्री, कोई सा भी हो, इस पर जैसे आप व्यू पे क्लिक करेंगे, पहले मैं आपको दिखा दूँ कैसे करना है। ये करने के बाद यहाँ पर O level, A level, B level, C level सभी के लेवल के हैं, तो आपका जो भी लेवल है वो करना है आपको। हमारा ओ लेवल है तो हम आपको ओ लेवल के बारे में बता रहे हैं, ओ लेवल, ठीक है। सब्जेक्ट एम वन आर फाइव, अब जो आपका सिलेबस है वो एम वन आर फाइव है, एम वन आर फोर ये पहले वाला है, ठीक है। ये जो है एम वन आर फोर, इसको डाउनलोड नहीं करना। I T tools and business system ये तो है नहीं अब आपका सिलेबस। आपका सिलेबस क्या है, M one R five information technology tools and network basics. इस पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर डाउनलोड करने के लिए बोलेगा, ठीक है। जैसे देखिए M one R five P D F question paper है, तो क्या डाउनलोड करें इसको, इसको आप अपने फ़ोन में डाउनलोड करेंगे, ओपन करेंगे तो इसमें जो जो नेलेट ने क्वेश्चन पूछे हैं प्रीवियस ईयर में वो मिल जाएंगे, ठीक है। तो इसमें आपको M one R five, M two R five, M three जो भी आपका मॉड्यूल है अपने अकॉर्डिंग इसमें डाउनलोड करके उसको आप ज़रूर सोल्व करेंगे, ठीक है। सॉल्यूशन कहाँ से है, सॉल्यूशन हमारे यूट्यूब चैनल पे है, वहाँ से आप ज़रूर देख लेंगे। और अगर आप तैयारी कर रहे होंगे तो ये क्वेश्चन बहुत ज़्यादा हार्ड नहीं है, आप इनके आंसर भी पता लगा लेंगे, या आप जिस भी क्वेश्चन पेपर को डाउनलोड करेंगे उसको लिखना यूट्यूब पर, उसका सॉल्यूशन आपको मिल जाएगा। उसके बाद फिर क्या करना है, जुलाई 2022 वाला डाउनलोड करना है, जनवरी 2022 वाला डाउनलोड करना है, जुलाई 2023 वाला और जनवरी 2023 वाला। ये चार पांच क्वेश्चन पेपर हैं, ठीक है। जनवरी 2021, जुलाई 2022, जनवरी 2022, जनवरी 2023 और जुलाई 2023। अगर यकीन मानिए, अगर आप इनको डाउनलोड करके और इनको आप सोल्व कर लेते हैं, जितने भी क्वेश्चन इसमें आपको मिलेंगे केवल आपको यहाँ तक के सोल्व करने हैं, ठीक है। इतना काम अगर आप कर लेते हैं तो यकीन मानना आप लगभग पेपर आपका यहीं से पास हो जाएगा, पेपर आपका यहीं से पास हो जाएगा अगर आपने जितने भी क्वेश्चन इनमें दिए हुए होंगे आप उनको सोल्व कर लेंगे तो, ठीक है। इनमें थ्योरी के भी क्वेश्चन हैं, जब नेलेट अपना थ्योरी का पूछता था साठ नंबर का लिखने का, वो नहीं आपको करने, केवल एमसीक्यू, एमसीक्यू पढ़ लेना, ट्रू फॉल्स पढ़ लेना, fill in the blanks, question कैसे भी आएगा उसको आप छोड़ के नहीं आएंगे, ये गारंटी है, पास होने की गारंटी है। अगर आप ये काम करते हैं तो पास तो आप ज़रूर हो ही जाओगे, ठीक है। जनवरी 2023 में, जुलाई 2023 में नेलेट ने पूरे पूरे सौ सौ क्वेश्चन के सेट बना के भेजे थे बच्चों के पास ऑफलाइन पेपर में, जो आपके हंड्रेड हंड्रेड एम सी क्यू हुए थे, दो घंटे का टाइम मिला था। लेकिन अब आपका जो एग्ज़ाम है वो आपका नब्बे मिनट का एग्ज़ाम होगा और सौ क्वेश्चन आपके एग्ज़ाम में आएंगे, ठीक है। ध्यान से सुनिएगा बात को, सौ क्वेश्चन में सौ क्वेश्चन आएंगे, नब्बे मिनट में है, करने पड़ेंगे आपको, तो कर लोगे, कोई इसमें ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं होगी आपको, नेगेटिव मार्किंग भी नहीं है। जैसे आप इस पर क्लिक करोगे तो यहाँ सारे आपके देखिए M one R five, M two R five, M three R five और एम फोर आर फाइव. और सबसे ज़्यादा तो अच्छी बात यह है कि set one, set two, set three, set four, चार सेट हैं। आप चारों सेटों को डाउनलोड करके प्रिंट आउट भी निकलवा सकते हो आप अपने नियर बाई साइबर कैफ़े से। प्रिंट आउट निकलवा के क्या फ़ायदा होगा, फ़ोन से नहीं पढ़ना पड़ेगा बार बार, फ़ोन में नहीं देखना पड़ेगा क्वेश्चन पेपर को, निकलवा लेना। कितने पैसे खर्च हो जाएंगे आपके, लगभग सौ रुपये खर्च हो जाएंगे एम वन आर फाइव में, सौ भी नहीं होंगे, सौ में हो जाएंगे, सौ तो खर्च आपके। तो इस काम को ज़रूर करें। सेट वन पर क्लिक करेंगे, सेट वन को डाउनलोड कर लेंगे आप। देखिए मैं दिखाई देता हूँ, डाउनलोड हो गया, ठीक है। ये देखिए एम वन आर फाइव का है और यहाँ पर ये देखिए क्वेश्चन देखिए, पहला पहला क्वेश्चन ये कह रहा है कि प्रेजेंटेशन फाइल का एक्सटेंशन क्या होगा। लिब्रे ऑफिस बहुत ज़रूरी है पढ़ने के लिए और इसका जो राइट आंसर है यहाँ पर हो जाएगा आपका ओ डी पी, ठीक है। राइट आंसर प्रेजेंटेशन का जो फाइल एक्सटेंशन और डॉट ओ डी पी हो जाएगा, राइटर का पूछे डॉट ओ डी टी हो जाएगा और अगर कैल्क का पूछे डॉट ओ डी एस हो जाएगा। ये, ये ओ टी टी किसी का नहीं होता। तो इस तरीके से अगर आप इनको करेंगे तो पास तो आप छोड़िए, आपके अच्छे नंबर भी आ सकते हैं। केवल इतना काम आपको यहाँ पर करना पड़ेगा और हर मॉड्यूल के यहाँ पर आपको सेट मिल जाएंगे, ठीक है। एम टू आर फाइव के भी हैं, एम थ्री, एम फोर, ये हैं आपके ओ लेवल। ए लेवल के भी इसी में अंदर हैं। ए लेवल आपका होगा नहीं, केवल आपका ओ लेवल होगा। जुलाई 2023 पे करोगे तो यहाँ पे, यहाँ पर केवल ए लेवल का है और नीचे देखते हैं ओ लेवल का है क्या, इसमें ओ लेवल का नहीं दिया। जुलाई 2023 में ओ लेवल का तो था, शायद इन्होंने क्या किया है यहाँ से हटा के इसी में दे दिया है जनवरी 2023 वाले में ही, ठीक है। तो इसमें से कर लेना आप डाउनलोड, इसी में है जुलाई 2023 में जो क्वेश्चन पेपर हुआ था इसी में है, वो भी यहीं से कर लोगे आप तो आपके सारे क्वेश्चन यहाँ से जो नेलेट पूछता है अपने एग्जाम में वो सारे आपके रेडी हो जाएंगे। प्रिंट आउट निकलवा के उन पर राइट आंसर लगा लेना, कौन कौन सा है किसका, वो आपका थ्योरी का काम हो जाएगा। बाकी अगर इतना टाइम आपके पास है, अगर आप तैयारी नहीं कर रहे हैं किसी और एग्ज़ाम की तो अच्छे से पढ़िएगा। आपको केवल पास करना है वो लेवल को और कुछ नहीं करना। 50 नंबर चाहिए पास होने के लिए, लेकिन 50 ही सोच के चलोगे 50 ही लाने हैं तो फिर दिक्कत हो जाएगी आपके। हो सकता है कि 40, 42, 48 तक पहुँचे और बच्चे एक नंबर से फेल हो जाते हैं। ये थ्योरी का काम है। यूट्यूब पे वीडियो बना रखी है, वहाँ से देख लेंगे अगर आपके पास टाइम होगा तो, अदरवाइज़ पास तो केवल इन्हीं से हो जाएगा आपका। थ्योरी में 100 नंबर में से 50, 55, 60 इतने तो आप ला ही सकते हैं, ठीक है। नेगेटिव मार्किंग है नहीं, नंबर कटेगा नहीं आपका, तो ये आपका थ्योरी का काम यहाँ पर हो जाएगा। Practical के लिए क्या करना है, Practical की देखिए अगर आप Practical की तैयारी नहीं कर पा रहे हैं, ठीक है, तो Practical में पैसे भी लेते हैं सेंटरों पे, खासकर यूपी में जैसे बागपत हो गया, बड़ौत, शामली, सहारनपुर, मेरठ, इधर तो बच्चों से पैसे लेके Practical उनके पास हो जाते हैं। नंबर कितने देते हैं, नंबर लगभग देंगे आपको 70 प्लस, ठीक है, 70 प्लस नंबर दे देते हैं। 2000 3000 रुपये पर Practical की वो फ़ीस अपनी लेते हैं पास करवाने के लिए, ठीक है। ये आपको सेंटर पे जाके ही करना पड़ेगा। और बच्चे जो पैसे नहीं दे सकते हैं, जो पैसे मतलब नहीं देना चाहते हैं या ना दे सकते हैं, तो वो क्या करें, लगभग 15 से 20 दिन पहले या एक महीना पहले आपको किसी सेंटर पे जाके Practical की तैयारी करनी पड़ेगी अपनी हर मॉड्यूल की। जैसे एम वन का है तो वो बता देंगे कि क्या-क्या इंपॉर्टेंट है या क्या-क्या पूछा जा सकता है आपके एग्जाम में। हमारे चैनल पे क्वेश्चन पेपर की भी पीडीएफ मिल जाएगी जो आपका प्रीवियस ईयर में Practical का, Practical में क्वेश्चन पूछे गए थे। ये है आपका तैयारी करने का तरीका। इसमें देखिए आपको कुछ मेहनत करनी नहीं पड़ी, लगभग आप एक घंटा देंगे एक दिन में वो लेवल को हो जाएगा। ज़्यादातर टाइम जो दो आप यूपी पुलिस को दो, क्योंकि यूपी पुलिस का आप जानते हैं एग्ज़ाम जल्द ही बताया जा रहा है, फरवरी में, टाइम है नहीं, ठीक है। सिलेबस बहुत से बच्चों का पूरा नहीं हुआ है।
और जिन्होंने सिलेबस पूरा नहीं किया है उनको दिक्कत हो सकती है अगर आप सीरियस तैयारी कर रहे हैं तो, ठीक है। तो भीड़ का हिस्सा ना बनने ना बनने के अलावा आप अच्छे से तैयारी करिए ताकि एग्ज़ाम भी पास हो जाए आपका, ओ लेवल भी पास हो जाए और आपके शरीर पे, आपके बदन पे एक वर्दी भी हो 2024 में, ठीक है। बाकी नेलेट का जो ऑफिशियल सिलेबस है वो आप ज़रूर डाउनलोड कर लेना नेलेट की ऑफिशियल वेबसाइट से। नहीं कर पाओ तो व्हाट्सअप पे मैसेज कर देना eight five zero five eight four eight nine six eight, उस पर आपको पीडीएफ दी जाएगी। उसमें नेलेट के हंड्रेड हंड्रेड एमसीक्यू दिए गए हैं हर मॉड्यूल के। वहाँ से आप यकीन मान के चलना बीस से ज़्यादा ही क्वेश्चन आपके एग्जाम में देखने को मिलेंगे ऑप्शन के साथ। वो नेलेट का खुद का अपना ऑफिशियल सिलेबस है, उसमें सौ सौ क्वेश्चन दिए हुए हैं हर मॉड्यूल के, इंग्लिश में है, लेकिन उसको आप पढ़ लेंगे। इतनी इंग्लिश सभी को आती है कि क्वेश्चन का मतलब समझ सके, क्वेश्चन पूछना क्या चाहता है। ये थ्योरी का है, Practical का आपको बता ही दिया है। Practical का तो काम आपका हो ही जाता है, ज़्यादा यहाँ पर मैं बोल नहीं सकता, ठीक है। और इतना भी अगर देखिए, अगर आप थोड़ी बहुत और अच्छा सीखना चाहते हैं प्रैक्टिकली, तो एक एप्लीकेशन है, उसका नाम है लर्न वर्न। आपको मैं दिखा देता हूँ उसको एक बार। देखिए, ये एक एप्लीकेशन है, नाम है इसका L E A R N V E R N, learn one नाम है इस एप्लीकेशन का। यहाँ पर आप Practical की अगर तैयारी करना चाहते हैं अपने घर पे रह के, तो Practical की यहाँ से तैयारी कर सकते हैं आप, ठीक है। यहाँ में आपको एच टी एम एल जो आपका एम टू आर फाइव का पेपर है वो यहीं से क्लियर हो जाएगा Practical का। अगर आप इस कोर्स को ध्यान से कर लेते हैं, फ्री ऑफ कॉस्ट है, कोई पैसे नहीं देना, कोई चार्ज नहीं देना, ध्यान से हिंदी में, और सबसे अच्छी बात है हिंदी में आप यहाँ से पढ़ सकते हैं। बच्चे कहते हैं हिंदी में बताइए। ये आपका आई ओ टी का है, आई ओ टी यानी जो आपका फोर मॉड्यूल है M four R five internet of things. यहाँ पर आपको आई ओ टी की Practical की तैयारी करवाई जाएगी, यहाँ से आप कर सकते हैं। क्या ये ओ लेवल का सिलेबस पूरा करवाएंगे? नहीं, ओ लेवल का नहीं करवाएंगे, पूरा ही मतलब जो होता है जैसे एच टी एम एल है तो पूरा एच टी एम एल सिखा देंगे आपको, कोडिंग वगैरह करना सब कुछ हो जाएगा। पाइथन की तैयारी कहाँ से करें? डर पाइथन का होता है तो पाइथन का भी सिखाएंगे पूरा हिंदी लैंग्वेज में, ठीक है। तो यहाँ से कर सकते हैं। यहाँ पर बहुत सारे कोर्स हैं इनके जो आप यहाँ से कर सकते हैं। इंग्लिश भी अगर आप सीखना चाहते हैं बोलनी, स्पोकन इंग्लिश का भी कोर्स है इनके पास, सारे फ्री हैं। एम एस वर्ड का करना चाहते हैं पूरा एम एस वर्ड चलाना आ जाएगा आपको, एम एस एक्सेल हो जाएगा, हैकिंग करना चाहते हैं हैकिंग का भी है, और इंग्लिश ग्रामर का भी है। तो ज़्यादा बात ना करते हुए जो मेन बात है वो मैं आपको बता चुका हूँ। और यकीन मानिए दोस्तों, केवल आपको पास करना है, क्योंकि आपके सामने एक एग्ज़ाम नहीं है, बहुत से एग्ज़ाम है जिनकी आप तैयारी कर रहे हैं। हम समझते हैं कंपटीशन वाले बच्चों की कि उनके पास टाइम बिल्कुल नहीं होता। ऐसा नहीं है पूरा दिन ओ लेवल का ही पढ़ें या पूरा दिन यूपी पुलिस का ही पढ़ें, तो यूपी पुलिस का आप ज़्यादा पढ़िए, कहने का मतलब ये है, ठीक है। ओ लेवल का एग्ज़ाम पहले होगा यूपी पुलिस से, अगर डेट आ जाती है तो अच्छी बात है, लेकिन अभी तो है कि फरवरी में ही कंफर्म मानिए आपका एग्ज़ाम जो यूपी पुलिस का है फरवरी में होगा, और Practical जो है वो लेवल के वो भी फरवरी में होंगे, तो दिक्कत हो सकती है फिर आपको अगर आप इग्नोर करके चलेंगे ओ लेवल को, तो पास करना चाहते हैं तो इतना काम कर लो, ये भी पास हो जाएगा। यूपी पुलिस की तैयारी भी आप करते रहेंगे कंटिन्यू, उसमें भी कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी आपको, ठीक है। और बहुत से बच्चों ने ये काम करके पास किया है और ग्रेड मैटर नहीं करता इसमें, ठीक है। इसमें एस ग्रेड भी होता है, ए ग्रेड भी होता है, बी ग्रेड भी होता है, सी ग्रेड भी होता है और डी ग्रेड भी होता है। तो इनमें से आपके नसीब में ए ग्रेड तो होना ही चाहिए। समझो आप एस नहीं ला सकते, ए नहीं ला सकते, बी नहीं ला सकते, सी डी में से कोई ले आओ, क्या प्रॉब्लम है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। और आपका पचास पचपन साठ नंबर तक लाओगे तो आपको जो है सी ग्रेड मिल जाएगा आपको, ठीक है। पचास से पचपन वालों को मिलता है डी और पचपन से पैंसठ वालों को सी ग्रेड दिया जाता है। तो इसमें ग्रेड मैटर करता ही नहीं है, बस आपके पास सर्टिफिकेट होना चाहिए। और सर्टिफिकेट आप लेना चाहते हैं तो स्मार्ट तरीके से पढ़िए, पास हो जाएगा और आपके पास सर्टिफिकेट भी होगा ओ लेवल का। और कोई हम आपकी हेल्प कर सकते हैं कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। और वीडियो को लाइक कर दें अगर आपकी इच्छा है, सब्सक्राइब प्लीज़ कर दीजिए, थोड़ा सपोर्ट करें हमें भी। सब्सक्राइब करने में कोई पैसे आपके नहीं लगेंगे, थोड़ा सपोर्ट करेंगे तो हमें भी अच्छा लगेगा, ठीक है। और व्हाट्सअप पे मैसेज करेंगे तो आपको पीडीएफ दी जाएगी Nielit की ऑफिशियल सिलेबस की, उसको सोल्व कर लेना, बाकी क्वेश्चन पेपर सोल्व कर लेना, थ्योरी आपका काम पूरा हो जाएगा। वीडियो देखना चाहते हैं यूट्यूब पे देख सकते हैं, टाइम नहीं है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। Practical की आपको कहानी बता दी क्या होता है सेंटर पे, वो आप समझदार हैं बाकी। और, और आपका कोई डाउट है व्हाट्सएप पे पूछ लेना, eight five zero five eight four eight nine six eight WhatsApp number है, वहाँ पे आपको पूरी इन्फॉर्मेशन दी जाएगी। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।